पसंस्कार दुखेहि गुन वृत्ति विरोधाच्च दुखम एव सर्वं विवेकिनह थेयं दुखम अनागतं दृष्टि दृष्योह सैयोगो हेया हेतु। प्रकाश क्रियास्थिति शीलम भूतेंद्रियात्मकम भोगापवरगार्थम दृष्यम। हम लोग पातंजल यूग सूत्र के कुछ दार्षनिक पक्षपर विचार कर रहे हैं। पतंजले यहां महत्पूर्ण आवश्चक समझते हैं कि कुछ बातों को, कुछ दार्षनिक विश्यों को गहराई से समझा दिया जाए। और यह आवश्चक है कि हमारा अपने जीवन के संबन में स्पष्ट धारना मान्यताएं हो। एक जीवन के प्रती दार्षनिक दृष्टिकों प्रत्यक व्यक्ति का होना आवश्चक है। भारत में परंपरा से विशेशकर हिंदु धर्म में यह मान्यताचली आ रही है कि हम एक जीव हैं, एक आत्मा हैं, जो आत्मा मरती नहीं, अपने कर्म के फल के अनुसार जन्म जन्मांतर में उसका जन्म होता रहता है, और अंत में मोक्ष होता है। यह धारना हमारी संस्कृति के में विदी हुई है, इस टीप विदी नवर कल्चर, हमारे शास्त्रों में, पुरानों में, हमारे चिंतन में, सर्वत्र यह एक बात गहरी बैठी हुई है, और उसी बात को पतंजली यहां पर द्रड़ करना चाहते हैं। हम अपने संबन में जो समझते हैं, हम अपने जीवन का लक्ष जो अंततो गत्वा मानते हैं, उसके अनुसार हम कर्म करते हैं। अगर हम यह समझेंगे कि हम नश्वर हैं, मरंशील हैं, तो उसके दर का विहवार करते हैं। भारत में, जैसा मैंने अभी कहा, कभी भी मानव को मरंशील नहीं माना गया। गीता हो, रामचरित मानस हो, शिमत भागवत हो, महाभारत हो, जो भी हो, जैव भी ग्रंत हो, पुरान हो, जिन्हों ने हमारी भारती संस्रितिकों का निर्मान किया है, संतों ने, सभी ने यह बताया है, कि जीव, आत्मा, अमर है, और उसके साथ में कर्मों के कारण बंधन हो जाता है इत्यादी इत्यादी और यहाँ पर भी पतंजली उसी बात को बार-बार बताने का प्रेत्न करते है कभी-कभी यह लग सकता है कि अरे योग बताने जा रहे हैं अश्टांग योग बताने क्या करना क्या नहीं करना इतने चपड़े में पढ़ने की क्या आवशकता है नहीं आवशक यह आवशक है एक दार्शनिक दृष्टिकोन एक concept of life is important और वही बात एक यहां से लेकर पहले तो उन्होंने तब स्वाध्या इश्वर्प्र निधान क्रियायोक की बात की उसके बाद में कलेशों के चर्चा की पांच कलेश की अविद्या असमिता रागद्वेश अभिनिवेश की चर्चा की और उसके बाद में वे कर्म थियोरी पर आ गए कर्म कैसे होते हैं और फिर उसके बाद जीवन का लक्ष क्या है कहा संसार में जीवन में दुख है सुख दुख हमा प्रतेक के जीवन में है लेकिन जो योगी है जो विचारशिल व्यक्ति है उसको सब कुछ दुख प्रतीत होता है भगवान बुद्ध के जीवन में हमने कल ही बातचित की यहाँ पर भगवान बुद्ध के जीवन में एपरेंटली कोई दुख नहीं था लेकिन जिस जीवन को जी रहे थे वो भी उनको सबसे बड़ा भार दुख पूर्ण लगने लगा जो विचारशिल व्यक्ति विवेकी व्यक्ति है उसके लिए सब कुछ दुख है अब दुख को दूर कैसे करना कौन सा दुख दूर करना तो हमने देखा एक बहुत महत्वपूर्ण सिधांत पतंचली बताते है कि देखो भई जो पुराना दुख हो गया भूत काल में जो दुखवा उसको तो दुख हो गया खतम हो गया अब तो है ही नहीं उसकी चिंतन करते करते अब दुख मत भोगो और जो भविष्य में आने वाला है उस दुख को दूर करने के लिए अभी से चिश्टा को जो वर्तमान में दुख है उसको तो आपको सहन करना पड़ेगा लेकिन जो भविष्य में होने वाला है उसको दुख को दूर करना पड़ेगा उसके लिए प्लान कर सकते हैं we can plan that we don't suffer in future this can be planned उस planning को अब चालू कर रहे उन्होंने philosophy कर ली उसको बताने का प्रयत्म किया अब जो दुख आने वाला है होने वाला है उसका कारण क्या पता चल जाया तो उसको दूर कर देंगे जैसे यह पता चल जावे कि भई आने वाले 10 सालों में 15 सालों में पानी की acute shortage होने वाली पानी बहुत कम मिलने वाला है हम लोग उसके लिए क्या किया अभी सच प्लान करो water harvesting करें पानी को नश्टना होने देवें इसी प्रकार से अगर दुख के संबंद में हमको पता चल जाए कि दुख का कारण क्या है तो उसको दूर कर आगा सकता है और सतरवे सूत्र में पतंजली ने कहा कि दुख का कारण क्या है दुख्ट्री और दृष्ट्र का सैयोग union between that which is experienced and the experiencer जो दृष्टा है और जो दृष्ट्र है उसका सैयोग अब पतंजली दृष्टी दृष्टा और दृष्ट्र क्या है इसको समझा रहे हैं हम यहां तक आए थे इसके आगे हम आगे भी बढ़े थे उन्होंने आगे के दो सूत्रों में बताएंगे यह दृष्ट क्या है अब दृष्ट का आर्थ हम सब समझते हैं जो हम देख रहे हैं आप लोग बैठे हैं मैं आपको देख रहा हूँ आप देख रहे हैं सामने आप मुझे बैठा हुआ देख रहे हैं पीछे फोटो देख रहे हैं ये स्टेज देख रहे हैं, ये दृष्च हो गया, पतन जली कहते हैं ने, इसके अलावा भी, ये देह भी दृष्च है, ये मन भी दृष्च है, ये बुद्धी भी दृष्च है, ये अहंकार भी दृष्च है, ये सब कुछ दृष्च है, in one word, त्रिगुना आत्मी का प्रक के तत्म हैं एक प्रकृति और दूसरा पुरुष पुरुष प्रकृति याने ये त्रिगुण आत्मिक समस्त्र जगत मन बुद्धी अंकार भी ये जो बाहर का जगत दिखा जेता ये स्थूल मैटर है जो हमारा आंत्रिक मन बुद्धी है ये सूक्ष मैटर और स्वामी विवे का अंदिस पर विवेचना गहराई से करते हुए कहते हैं कि हमारा सूक्ष मैटर स्थूल मैटर का निर्मान करता है ये उन्होंने विदेशों में इस बात को लेक्चर दिता दिते कर समझाया था हम भारतियों समझानते हैं कि यह प्रकृती त्रिगुनात्मक है बाही जगत भी त्रिगुनात्मक है और आंतर जगत याने माइक्रो कॉसम एन मैक्रो कॉसम जो बाही जगत है और आंतर जगत है यह भी त्रिगुनात्मक है हमारा आंतर जगत वो है सूक्षम जगत जो है मन, बुध्धी, विचार, इत्यादी ये भी छी तीन गुणों से मिले हुए है जब हम तमोगुण से अभीबूत हो जाते हैं तब नींद आ जाती है जब रोजोगुण से अभीबूत हो जाते हैं हमारा मन चंचल हो जाता है हम कुछ करन करने की इच्छा करते है और जब सत्वगुण से अभीबूत होते हैं तब हमारा मन शांत प्रसन्न होता है हम ज्ञान प्राब ज्ञान की स्प्रिहा होती है मन शांत हो जाता है ये तीन गुण मन में भी है तो यहाँ पर क्या कहा गया अठारवे सूत्र में कहते हैं प्रकाश क्रिया स्थिती शीलम नई हो गई चर्चापर ने कर लिया था प्रकाश याने प्रकाश समझते हैं illumination क्रिया activity स्थिती inertia या stability या फिर ज्ञान या सत्व रज और तम प्रकाश क्रिया स्थिती या सत्व रज तम से युक्त ये एक किसको वर्टन कर रहे हैं दृष्य का वर्टन कर रहे हैं जो दृष्य है मन या बाहर का जगत इन तीनों में ये तीन तरह के प्रक्रिया हो रहे हैं या light जल रही है fan चल रहा है क्रियाशी लत्व है जब electricity बंद कर दी तिब क्या होगा, स्थिती हो गई यह table है यह कुरसी है, यह स्थिती शील है नहीं movement हो रहा है car में क्रियाशी लत्व है जब light जल रही तो प्रकाश है बाही यह जगत में भी और आंतर जगत का दिश्टान तो मैंने अभी दे दिया मन में किस प्रकार की प्रक्रियाएं होती है यह तीनों युक्त और भूत इंद्रिय आत्मकम भूतेंद्रिय आत्मकम जो दृष्ट है उसमें क्या है भूत यानि elements हम जानते हैं पांच elements की बात कही modern chemistry के अनुसार पतानी कितने 120 या 125 ऐसे elements है लेकिन हमारे सिध्धानत के अनुसार भारती दर्शन के अनुसार पांच elements है आकाश, वायू अगनी, जल और पृत्वी तो ये बाहर भी है, अंदर भी है भूत, elements सूक्षम element, उस्थूल elements और इंद्रिय, ग्याने इंद्रिय, करमेंद्रिय और मन ये ग्यारा इंद्रिय तो जो भी दृष्ट है वह बाहर भी है, अंदर भी है इंद्रिय भी है, मन भी है यह सब का सब द्रिश्य है एक whole category of things have been called द्रिश्य और उसका purpose क्या है भोगा अपवरगार्थ वह भी मैंने explain किया था भोग याने experience सुखदुख का experience और अपवरग सुखदुख के experience से छुटका रहा हमने खाया पेट भर गया आपकर नहीं चाहिए भोग भी कर लिया और उसके बाद में जब satisfy हो गए उससे हम संतुष्ट हो गए उससे छुटका रहा पाद लिया तो प्रकृति का उद्देश्य या द्रिश्य का उद्देश्य क्या है जो जीव है उसका यो आत्मा है जो पुरुष है उसका भोग अपवर्ग उसका भोग याने experience और अपवर्ग याने liberation दोनों यहां तक हमने चर्चा की थी ठीक है ने संभव था आप लोगो याद होगा पिछली बार मैंने यहां तक की थी इसके विस्तार में जाने का किया वर्शक्ता नहीं और उसके बाद के भी जो कुछ portions हैं उसको मैं आज 25 वे सोत्र तक पूरा तेजी से समाब्त करने का प्रहतने करूँगा मैं डीटेल्स में जाना नहीं चाहता थियोरी है आप लोग समझते हैं हम भारती दर्शन की च्छाप आप लोगों के मन में हैं मूल बातें आपको बताने का प्रहतने करूँगा विशेश अ विशेश लिंग मात्र अलिंगानी गुनपरवानी विशेश अ विशेश लिंग मात्र अलिंगानी गुनपरवानी क्या कहा पहले कहा था कहीं पर यहां नहीं आया लेकिन जब प्रकाश क्रियास थितीशील की बात कही तो ये तीन कौन है तीन गुण तीन गुण है सत्वगुन, रज़गुन और तमगुन इन तीन गुणों के गुणपर्व गुणपर्व याने उनके आस्पेक्स चार आस्पेक्ट्स है इन गुनों के जो प्रकृती है हम कहते हैं प्रकृती त्री गुना आत्मक है उसमें तीन गुना है सत्व, रज और तम इन सत्व, रज और तम के कितने आस्पेक्ट्स है कहा गया इसके चार आस्पेक्ट अब इसके हम आप लोगों को मैं confused नहीं करना चाहिए यह technical बात है हम इसको समझाएंगे संक्षेप में समझाने का जितनी आसानी से समझा सकूँगा मैं समझाने का प्रहतने करूँगा पहला है विशेश विशेश हम समझते हैं specific special और विशेश general लेकिन एक नहीं यह है minister है governor है यह विशेश हो गया अविशेश सब common कुर्सियां सब यह कुर्सियां है एक कुर्सी कैसी है इसमें विशेशता यह है कि इसमें कुशन लगा हुआ यह विशेश हो गया दूसरा अविशेश general तीसरी बात कही लिंग मात्र लिंग मात्र यहने indicator जिसका केवल indication है indicator मात्र है और दूसरा है अलिंग जिसका कोई indicator नहीं यह चार अब इसके detail में आप मत्र चाहिए अलिंग यहने और यह भी सांग के philosophy का है प्रकृति प्रकृति जिसका लिंग यहने जो ले को प्राप्त होता है अलिंग यहने जो ले को प्राप्त नहीं हो यह संसार में जितनी सब वस्तों हैं ultimately वे डिजॉल हो जाती है किसमे हम बोते हैं electron protons में अगर आप कहें प्रले हो जाय तो किसमे जाएगा electron protons में electron protons किसमें डिजॉल होंगे एक example कि नहीं वो किसमें डिजॉल नहीं होंगे they are the last invalutes तो last invalutes सांख की अनुसार है प्रकृति यह प्रकृति त्रिगुनात्मक है इसमें तीन गुन ऐसे मिले हुए हैं कि आप उसको separate नहीं कर सकते pure प्रकृति तो link का अर्थ है pure प्रकृति link का अर्थ है उससे जो पैदा हुआ वह हुआ महतत्व और महतत्व यह नहीं cosmic intelligence समस्त जगत का जो cosmic बुद्धी है उसको कहते हैं महतत्व उससे पैदा हुए क्या अविशेश general elements कौन से पंचभूत प्रकृति आकाश यह आकाश वायु तेज जल और प्रित्वी यह fine elements और उनके combination से जो gross elements वह हुए विशेश हमको यह सब जो दिख रहा है वे विशेश इनको अगर आप dissolve करें तो किसमें पांच तत्वों में dissolve करेंगे कहते हैं हम जब मर जाते हैं तो क्या होता है हमारे भीतर जो जल है वो जल में हमारे अंदर जो पृत्वी तत्वा है पृत्वी तत्व में चला जाता है अगनी तत्व में चला जाता है हम जब शरीर मर जाता है तो उसके माँ से वायू वायू तत्व में चली जाती है सब हमारा जो शरीर है यह पंच तत्वों से बना हुआ पंचे तत्वों में भी लीन हो जाता है हम सब जानते हैं ठीक है ना तो हमारा जो फिजिकल बॉडी है ये तो विशेश लेकिन ये बना किसे था पंचे तत्वों से वे अविशेश और ये अविशेश किस से पैदा हुए थे ये कॉस्मिक इंटिलिजन्स या महत तत्व से पैदा हुए थे और ये महत तत्व कहां से उत्पन्न हुआ था ये हुआ प्रकृति से प्रकृति क्या है वह आदी कारण है और जो ग्रॉस मेटर है वो क्या है वह आदी कार्य है एक श्रंखला बनी होई है प्रकृति का कोई कारण नहीं प्रकृति के लेकिन विकृति होती है जो महतत्व है वह विकृति है उसमें चेंजेस आगए महतत्व से बाकी चीजें पैदा होती हैं लेकिन अंत में जो फाइनल विशेश हो गया उसके बाद और कुछ नहीं होने वाला जो हो ये चार में संसार की जितने भी इनके जो इसके अनुसार सांखे के अनुसार जो चोवीस तत्व हैं इसमें से पुरुश को हटा दीजे बाकी जितने तेवीस तत्व हैं वो सब इसमें इस चार की कैटेगरी में डाल दिये गए बस इसके विस्तार में जाने की जरूत नहीं है स्वामी विवेकरन ने एक्स्प्लेइन करते हुए कहा यह जो अविशेश है वो क्या जिसे मैंने कहा ना कि हब शरीर मेंने एक्जामपल दिया कि यह तो विशेश बाड़ी है जब यह विलीन हो गई तब क्या होगा वह दर्शन के अनुसार कहते है कि एक कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो सूक्श में तत्व हैं यह आकाश इत्यादी से भी सूक्श में तत्व हैं जिसे तनमात्रा केहते है आप लोगोंने नाम संभरत सुना होगा तन मात्रा fine, very fine elements उदाहरन के लिए एक पुश पर ले लीजे अब पुश में से एक गंध निकल रही ये गंध है क्या आप इसको पकड़ सकते हूँ क्या क्या है यहाँ कोई पार्टिकल से हैं क्या ये दिश्टांत है तन मात्रा का शिरहाम स्वामी वेकानंद और भी विस्तार करते हुए दूसरा दिश्टांत है देते हैं प्रत्येक व्यक्ति का एक औरा होता है इसे औरा कहते हैं न प्रत्येक व्यक्ति के चारों और मानो एक तन्मात्रा ही वर्ड बार-बार आना है अंग्रेजी में इसको औरा बला प्रत्य एक व्यक्ति का अपना एक सूख्ष में वातावरन होता है जब कोई संत एक स्थान पर जाते हैं तो क्या होता है उस स्थान का वातावरन परिवर्दित हो जा अब आप श्राइन में जाएए यहां के मंदिर में जाएए यहां पर हम लोग सुबह शाम बैठ कर ध्यान करते हैं भजन करते हैं मिलकर नियमित रूप से कीर्टन इत्यादी होता है और वो वर्षनों ते होता चला जा रहा है इसका परिणाम क्या हुआ है वहां के वातावरन में कुछ परिवर्टन हो गया अब उसको आप मेजर कैसे करेंगे कर सकते हैं क्या यह हुआ तनमात्राओं के कारण एक औरा डवलप हुआ सूक्ष में वातावरन वहां का ऐसा डवलप हुआ है जिसको आप इलक्टरोन प्रोटोंस के के इंडिकेटर से नहीं जान सकते जो मंदिरों का बनाने का उद्देश यही है मंदिर एक पत्थर का मंदिर बना दिया मूर्ती बना दी उससे वहां पर औरा नहीं बनता जब कोई व्यक्ति जाकर संत जाकर ध्यान करते हैं भक्त जाकर ध्यान करते हैं धीरे धीरे वहाँ भजन होता है शुब चिंतन होता है उस से उस स्थान का वातावरन परिवर्तित हो जाता है हम उल्टा करते हैं याद रखिए एक मंदिर में अगर बदमाश लोग जाकर शैतानी करना चालू करें बुरे विचार और बुरे कर्म लगें तो वहाँ का आएगा और ऐसे कई दिश्टांत भी है मैं जानता है बनारस में हमारे आश्रम के करीब एक किलो मेटर दूरी पर एक छोटा सस्थान है जिसका नाम था टीला अभी भी है वो स्थान टीला यहने समझते हैं अब टीला यहने हिलोक और वो समझ लिजे कि एक चार या पांच स अब तो वो शहर के बीच में आ गया पहले शरर के बाहर रहा होगा और आप चारों तरफ बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स आ गई हैं उससे भी बड़ी बिल्डिंग्स आ गई हैं हम लोग एक बार वहां पर गए वहां पर उस टीले में छोटी छोटी चारों तरफ से कर थोड़ी देर तक उन्हों लोगों ने भजन किये ध्यान किया उस थान पर रामकृष्णी मिशन के इसके पूर्व के जो प्रेसिडेंट स्वामी भूतेशा ने जी महरास्त है उन्होंने छे महिने रहे कर तपस्या की थी उस चोटी सी उसके चारों तरफ जो टीले का जो च में रहे के उन्होंने ध्यान किया तपस्या की थी भिक्षा मांकर खाते थे और उन्हों तपस्या की थी तो हम जब गए तो उसको देखकर हम लोगों को आश्चरी हुआ क्या रहे भई ये तो बड़ी अच्छा स्थान रहा होगा और निश्चित रूप से जब हम गए आज से करीब 20 साल पहले की बात होगी उस से में भी वातावरन उसमें वातावरन निश्चित रूप से एक स्पिरिच्छल एट्मोस्फेर और वहां पर विद्वान विद्वान था उसको महुसते ही उसका अनुभव होता था अभी सुना है कि वहां पर गंजेडी भंगेडी लो काशी को कहते है अद्भुत्स थाने क्यों शिव जी का बाबा विश्वनात का शिवलिंग है केवल मातर इसलिए क्या इसलिए कि वहां पर हजारों सालों से सेंक्रों सालों से नहीं हजारों सालों से बहुत सारे रिशी मुन्यों ने रहे कर तपस्या किया है सारनाथ है काश लेकिन वहाँ पर बुद्ध था, भगवान बुद्ध ने प्रवचन प्रत्म पहला प्रवचन दिया था, धर्म प्रवचन किया था, जैन धर्म के चार तीर्थंकर वहाँ पर हुए हैं, अभी आप जा के देख सकते हैं, पार्शनात का जन्म स्थान वहाँ है, और भी दो-ती लेकिन तीर्थंकरों के स्थान वहाँ गंगाय के किनारे हैं, जहां पर उनका जन्म इत्यादी हुआ, उन्होंने तपस्या की, नजाने हिंदूों का, जैनों का, बुद्धों का, वो तीर्थ स्थान रहा, नजाने कितने लोगों ने वहाँ पर तपस्या की, उसके पीछे एक historical पार्ट भी जियोग्राफिकल भी है भारत में हम लोग भारत भारती हिंदु लोग काश करके ऐसे ऐसे स्थान चुनते हैं जो प्रकृति की दिश्टी से विशेश हों वहाँ पर हम लोग अपने देवाले बनाएं आप नेना देवी में हम गए भी नेना देवी को आप अगर historical दिश्टी से देखिए तो सब पहाड़ों में से अचाने के एक उँची चोटी के उपर मंदिर बनाओ उपर पहुँचकर आप दूर तक चारों तरफ से देख सकते हैं पहाड़ी पहाड़ दिखाई दे सकते हैं तो भारती है या तो टापू को ले लेते हैं ऑंकारश्वर देखिए बढ़ा सुन्दर वो तो है तो हिल्स लो हिल्स हैं वहाँ पर एक हजार फीट से कम की सी लेवल पर है पांसो होगा सी लेवल लेकिन वहाँ पर नर्मदा का एक टापू बन गया है बीच में एक चट्टान का टापू बना हुआ है सब पूरा चट्टान का टापू है उस पर अंकारश्वर भग महादेव का मंदिर अद्भुत स्थान तो प्राकरतिक अद्भुत स्थानों पर हम लोगों ने मंदिर बनाए और यहां पर लोगों ने तपस्या की इस तपस्या के कारण ये स्थान एक विशेश वातावर्ण स्पिरिच्वल औरा जिसे हम कह सकते हैं तनमात्राओं से विशेश तनमात्राओं से पूर्ण हो गए ये स्वामी विवे का नंद बताते हैं इसे कहते हैं तनमात्रा काशी में जाईए काशी की विश्षता क्या है वो एक चटान पर बसी हुई कहते हैं यह यह पौरानिक कता है यह जो भी आप मानिये वो शिव जी के त्रिशूल पर काशी बसी हुई ऐसे जित्रिशूल है शीव इसके उपर काशी बसी हुई है लेकिन फैक्ट यह है कि काशी जो है वे चट्टान पर है और ऐसी चट्टान है कि गंगा का जब बाढ़ आती है तो गंगा की बाढ़ उस तरफ जाती है पूर्व की तरफ और ये पश्टिम की तरफ बनी हुई है पानी उधर जाता है चट्टान को कुछ नहीं होता इसलिए बहुत बड़ी-बड़ी कैरो काहिरा नील का तुफान आता था नील की बाढ़ा आती थी तो इसमें तुफान वो बदल गया कैरो का स्थान बदल गया कई महान बड़ी-बड़े जो नगर हो गए हैं विश्व के वो नदियों के किनारे रहे लेकिन नदियों की बाढ़ के कारण वो अस्तवस्त और धंस हो गए उनकी पॉजिशन बदल गए काशी इस दी कहते हैं काशी इस दी ओल्डेस्ट लिविंग सिटी इन दे वर्ल्ड तो हमारे रिश्यों ने उसको पहचान लिया कि ये बड़ा अच्छा स्थान और वहाँ बाबा विश्वनात को बिठा दिया वहाँ जाकर तपस्या करने लगे देखिये कितने दूर दर्शी थे धीरे धीरे वह स्थान एक आध्यात्मिक संपदा का एक केंद्र बन किया हरिश्यों से सब कुछ मांगा कि तुम्हारे पास जो सब कुछ हो मचे देतो दान में हरिश्यों ने दे दिया उनकी सारी पृत्वी को दान में दे दिया फिर कहां रहोगे तुमने सब कुछ तो मुझे दिया काशी में जाकर रह सकते हो कहो कि काशी पृत्वी से बाहर और सच पूछा जाए वहाँ जाकर लगता है कि काशी सच में पृत्वी से बाहर बाबा विश्वनात की नगरी है काशी की जो राजा है वो काशी नगरी में नहीं रहते हैं वो काशी के बाहर रहते हैं बाहर रहे कर उसके नदी है उसको क्रॉस करके दूसरी तरफ रहते हैं और वहां से काशी का एड्मिस्टेशन देखा करते हैं अब तो सर्कार हो गई है लेकिन administration बाहर से हुआ कर तो कहने का ताथ पर यह यह है कि इन स्थानों पर बहुत से महापुर्शों ने रहकर तपस्या की थी और इसलिए वहां के वो जो स्थान है वो तीर्थ बन गए उनका एक औरा बन गया प्रत्यक स्थान का औरा होता है अगर आप एक night club में जाएं एक कैसिनो में जाएंगे तो उसमें आप पाएंगे कि एक atmosphere दूसरी ही प्रकार का है और लेकिन यह धियान रखना है कि यह जो atmosphere बने हैं यह atmosphere मानव के कारण संतों के कारण बनते हैं इसलिए कहा जाता है तीर्थी कूर्वंती तीर्थानी संत महापुर लिए जो उन तीर्थों को तीर्था बनाती है शिर्आम कृष्ण जब तीर्थों के लिए गए तो कैसे गए थे उनके शिर्आम कृष्न ने भी तीर्थी यात्रा की थी उनका उद्एश्य कै ता शिराम कृष्ण के तीर्थ जाने का उद्देश है था कि उन स्थानों पर जाकर अपने प्रभाव से उन स्थीर्थों के आध्यात्मिक संपदा को और बढ़ा देना और हम जब जाते हैं तो उस संपदा को से हम लाब उठाते हैं तीर्थ जारे का उद्देश है कि हम एक धर्रे में रह रहे हैं, एक जीवन पधिती सांसारिक जीवन पधिती में रह रहे हैं, अब उसको थोड़ा सा चेंज आवर्शक है, चलो भई तीर्थ में जाएं, वहाँ पर intense spiritual vibrations हैं, उन vibrations से हमको थोड़ा सा boost मिलेगा, उसके बाद मे और लगे रहे हैं, तो यह मैंने केवल इस बात को समझाने का प्रेतनी किया, जो यहाँ पर इस शब्दा आया है, अविशेश, अविशेश याने तनमात्राइं, इस subtle elements, यह एक ऐसी चीज है जिसको नकारा नहीं जा सकता, जिसको modern physical science explain भी नहीं कर सकता, physics explain भी नहीं कर सकता लेकिन यह है, उसके बाद तीसरी चीज, उसके उपर है, लिंग मात्र, वह महतत्व या cosmic intelligence, और उसके बाद में अलिंग, अलिंग हुआ हुआ प्रकृति, जो ultimate है, तीन गुनात्मिक, त्रिगुनात्मिका प्रसकृति, जिसमें कोई change नहीं हुआ, movement नहीं हुआ, समभ भाव में है, वह हुआ ही प्रकृति, यह सारा का सारा हुआ, द्रिश्य, यह 18 और 19 के सूत्र में, द्रिश्य का वर्णन किया गया, अब द्रश्टा क्या है, इसको भी देखने, बीस्वा सूत्र, द्रश्टा, द्रिशी मात्रह, शुद्धोपी, प्रत्ययानु पश्यह, द्रश्टा, द्रिशी मात्रह, शुद्धः, अपी, प्रत्ययानु पश्यह, यह द्रश्टा क्या है, अब दो बातने तो आगई, द्रश्टा, द्रिश्य और सैयों, और पतंजली तीनों शब्दों को एक्स्प्लेन करेंगे, द्रिश्ट को एक्स्प्लेन कर दिया, अठारवे और उन्नी स्वे सूत्र में, अब लीजे, बी स्वे सूत्र में कहा, द्रश्टा कौन है, द्रश्टा है, द्रिशी मात्र, ओनली विटनेस, प्योर विटनेस, द्रिशी मात्र, सियर, सियर क्या है, प्योर विटनेस या प्य intelligence intelligence only शुद्ध अपि वो क्या है शुद्ध बिलकुल शुद्ध प्योर लेकिन शुद्ध होते हुए भी अपि याने होते हुए भी प्रत्य या अनुपश्य हा प्रत्य शब्द का यहाँ पर अर्थ है English translation में intelligence माइंड, माइंड और इंटिलिजेंस अवो टेक्निकली डिफरेंट हैं, समझाने के लिए आपको कह रहा हूँ, जिसे हमने मन कहा, अंतर कहरन कहा, बुद्धी कहा, जो भी कह लिजे, वह अनुपश्य है, उसके अनु याने पीछे, पश्य देखना, उसके पीछे वह देखता है, यहने द्रश्टा, द्रशी मात्र, वह द्रश्टा या जिसे पुरुष कहा, आत्मा कहा, जो भी पातन, सांखे के अनुसार, पुरुष इस जिसा मैंने अभी कहा था, चैतन्य है, शुद्ध है, कुछ एक्सपीरियंस इत्यादी कुछ नहीं है, लेकिन वह शुद्ध होते हुए भी प्रत्य याने बुद्धी के पीछे अनुभव करता है, बुद्धी के माध्यम से अनुभव करता है, बुद्धी के निकट आने के कारण वह अनुपश्य अनुभव करता है, पश्य देखता है, और बड़े आसानी से सम जिसकी हमने चर्चा कई बार की है, एक स्वटिक को आप लाल कागज के उपर रख दीजिए, तो स्वटिक तो स्वटिक है, साफ है, शुद्ध अपी, प्यूर है, स्वटिक में कुछ नहीं है, और उसको लाल कागज पर रख दीजिए, काले कागज पर रख दीजिए, तो क्य बुद्धी के निकट शुद्ध आत्मा या शुद्ध चैतन्य शुद्ध पुरुष आता है और वह उसके कारण लाल रंका, पीला रंका, काला रंका, मन में बुद्धी में जो विचार इत्यादी उठते रहते हैं उसके रंका हो जाता है। कितने प्रकार के विचार? प्रकाश शील, क्रियाश शील, स्थिती शील हो जाता है। पुरुष जो है, अगर तमोगुन होगा, तो कहेगा कि मैं डल हूँ, मुझे नींद आ रही है, मुझे आलस आ रहा है। मुझे बुद्धी में ये सारी बातें हो रही है, बुद्धी चंचल हो रही है, वो कहता है मैं चंचल हो गया। तो बुद्धी के माध्यम से वह विकारी सा प्रतीत होता है, विकारी होता नहीं। तो यहाँ पर यह किसका द्रश्टा का वर्णन किया गया इसके विस्तार में भी जाने की आवश्रक्ता नहीं यह आसान है हम समझ सकने हैं इस चीज़ को कि इसको अंत्तो गत्वा हमको दोनों को अलग करना है अभी यह दोनों इतने मिले हुए हैं जुडे हुए हैं मैंने कई बार कहा इसको चिज़ ग्रंथी कहते हैं दोनों जो ज़़ प्रकृती है और चेतन पुरुष है एक दूसरे के निकट आकर युक्त हो गए अभी आगे और इसको समझाया जाएगा तदर्थ एव दृष्यस्य आत्मा तथ अर्थ एव दृष्यस्य आत्मा च्या कहा गया कि तदर्थ एव तत याने क्या दृष्टा अर्थ दृष्टा के लिए तदर्थ के लिए तदर्थ के लिए है यह चीज़ हम लाए एक फर लाए किसके लिए है ठाकृ के लिए मंदिर में लाए है एक मिठाई लाए है मिठाई लग दिया हुआँ पर बासकेट में रख दिया एक इसके लिए है ये ठाकुर के लिए तदर्थ ठाकुर आर्थ शिराम कृष्णा आर्थ अर्थ शब्द का ये अर्थ है तदर्थ एव उसके लिए ही दिश्यस्य आत्मा अभी दिश्य का पूरा वर्णन हो चुका है मैं वापस बार बार नहीं बताऊंगा प्रकृति से लेकर और अभ विशेश तक सारा जो वर्णन है दिश्यस्य आत्मा आत्मा इने स्वरूप तो कहा the nature of the experienced जो प्रकृति का स्वरूप है वह किसके लिए है is for him तत तत याने कौन द्रश्टा यह जो प्रकृति है छोटे सावसान simple language में यह प्रकृति है यह वो पुरुष के लिए सीधी बात simple शब्द में यह प्रकृति पुरुष के लिए है और खुश्टि ज्यादा विस्तार में जाने की जिरुष नहीं है और अर्णिस्थानों पर भी उसका थोड़ा सा लोगों ने technical description किया है उसके विस्तार में भी जाने की जरुष नहीं है यह प्रकृति पुरुष के लिए है उसके किसी अर्थ उसके किसी उद्देश्य के पूर्ती के लिए और कौनसा उद्दर्श है दो सूत्रों में उसको बतायाएगा बायूस्वा सूत्र देखिए कृतार्थम प्रति नस्टम अपि अनस्टम तद अन्यसाधारन तत्वात कृतार्थम प्रति नस्टम अपि अनस्टम तद अन्यसाधारन तत्वात तद अर्थ बात कही न अर्थ क्या है? उद्धिश क्या है? आगे देखिए उपर आया था भोग अपवरग आर्थम या आठारवे सुत्र में देखिए भोग वरग आर्थम अर्थ शब्द वहां पर आया पुरुश के भोग और अपवरग के लिए प्रकृति की आवश्रकता है पुरुष याने आत्मा जो शुद्ध है मुक्तबुद्ध सुभाव है उसका भोग याने experience किसका सुख दुख का experience जन्मम्रुत्यू का experience हम सबको हो रहा है इस experience के लिए प्रकृति हमारे पास आई है उस experience के बाद में क्या होगा जब experience पूरा हो जाएगा तब क्या होगा अपवर्ग होगा अपवर्ग याने मुक्ति होगी हमारे जीवात्मा जीव चैतन्य आत्मा पुरुष की हम लोगों में सब में जो विद्मान है उसके भोग के लिए experience के लिए और कहते हैं जिसका कृत अर्थम जिसका अर्थप पूर्ण हो गया कृत आर्थ जिस जीव का भोग पूरा हो गया है सुक्तुक का भोग पूरा हो गया है और उसके बाद में उसकी मुक्ति हो गई है उसके लिए कृत आर्थम प्रति नश्टम उसके लिए जो प्रकृती है वो नष्ट हो जाती है दृष्य नष्ट हो जाता है लेकिन अन्य अपी अनष्टम फिर भी नष्ट होते वे भी अन्य साधारनत्वात अन्य लोगों के लिए प्रकृती नष्ट नहीं होती क्यों? साधारन तह सब के लिए विद्धिमा कभी कभी लोग कहते हैं बड़ी मज़दार बात अद्वेत विदानत के अनुसार ये तो सांखे के अनुसार तो ये कहा जाता है कि ये हम सब जितने पुरुष हैं ये सब भिनन भिनन पुरुष है हम लोगों के सब की आत्मा भिनन है और प्रकृति के साथ सही उक्त होकर हम भोग कर रहे हैं अगर मैं मुक्त हो गया तो आप तो मुक्त हो गया आप में से एक अगर मुक्त हो गया जीवन मुक्त हो गया अपने स्वरूप का साक्षात कार कर लिया तो हम सब तो फिर भी बंधन में पड़े रहेंगे किसी एक के मुक्ति के होने के कारण दूसरे मुक्त नहीं होते, क्यों? ये तो साधार अन्य के लिए साधार अन्य रूप से ये बंधन अविद्या ये माया विद्यमान है ही ये सिंपल सूत्र का अर्थ है लेकिन अद्वेत वेदान के अनुसर उसमें थोड़ी प्रापलम आ जाती है अद्वेत वेदान के अनुसर क्या प्रापलम? पहली बात तो ये है कि अद्वेत वेदान तो कहता है कि एक ही आत्मा है सरवत रे paintings है अच्छा अगर मैं मुक्त हो जाओं तो सब मुक्त हो गए हो गए के नहीं इसका क्या उत्तर क्यों इसका उत्तर ये है कि फिर प्रश्न कौन कर रहा है आप कर रहे हैं कि मैं कर रहा हूं जो मुक्त होता है उसको तो लगता है कि सभी मुक्त हैं याद रखी अद्वेद वेदान्त के अनुसार जो व्यक्ति मुक्त होता है उसको लगता है कि कोई जीवन संसार में अमुक्त है ही नहीं कोई सामने वाला व्यक्ति अगर कोई कहे कि मैं कष्ट पा रहा हूँ तो उसको बड़ा आश्चेर होगा उसका क्यों कष्ट पा रहा है वो तो मुक्त है, वो तो नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त सुभाव है उसके लिए ये प्रश्ण उठता ही नहीं जो मुक्ती मुक्त हो गया है उसके लिए ये प्रश्ण नहीं उठता कि संसार में लोग मुक्त क्यों नहीं होते उसको तो लगता है कि सभी मुक्त हैं ही उसके मन में ये प्रश्ण नहीं हुटता है ये प्रश्ण उसी के मन में हुटता है कि जो बंदन में ताथ पर ये यह है यहां पर कहा गया है कि एक व्यक्ति का भोगाप वर्ग पूर्न हो जावे उसका अर्थ अर्थ यह ने जैसे पुर्शार्त बोलते हैं पुर्शार्त कहते हैं न अबर टार्गेट, अबर गोल इन लाइफ गोल इन वाइफ दो हैं यहां पर बताए एक experience संसार के experience और दूसरी मुक्ती जिसका ये दोनों हो गया वह व्यक्ति उसके लिए जो प्रकृति है जो द्रिश्च है वो नश्ट हो जाता है वो नित्यसद्धवध्ध मुक्त सभा अपने स्वरूप में प्रतिश्चित हो जाता है अन्यसाधारं तदद दूसरों के लिए अनश्टन प्रकृति नश्ट नहीं होती यह simple meaning है इस सुत्र का तेवी स्वा सुत्र लेख लेगे स्वा स्वामी शक्तियोह स्वरूप उपलब्धी स्वरूप उपलब्धी हेतु सैयोगह अब पतैंजली ने दो शब्दों को विस्तार से explain कर दिया है पहला था द्रश्टा, दूसरा द्रिश्य, तीसरा शब्द बचा हुआ है सैयोग, देखिए सतारवे सतारवे सूत्र में द्रिश्टी, द्रिश्यो, सैयोग हे यहे तू हूँ, हे यहे तू, कारण क्या है? हम लोगों को जिस वस्तु को दूर करना है, यानि जो दुख है उसका कारण क्या है? यह सैयोग है किसका? दो वस्तु का यह दो वस्तु क्या है? उसको समझाया अब सैयोग किसे कहते हैं? उसको भी समझाया, बिल्कुल थोरोली टेक्निकल रूप में एक-एक शब्द का अच्छी तरह एक्स्प्लेनेशन दे रहे हैं वो कहते हैं सैयोग है सैयोग है वर्ड सिंपल है यूनिया एक दूसरे का निकट में आना यह इसका उद्देश्य क्या है? पतंजली कहते हैं स्वामी शक्तियोहो स्वरूप उपलब्धि स्वामी की शक्तियों का दो प्रकार की शक्तियों का की स्वरूप उपलब्धि उस स्वरूप की उपलब्धि का कारण है सैयोग दोनों में यूनियन क्यों होती है? उसको वे कहते हैं इसका कारण उद्देश्य क्या है? जंक्षन जंक्षन यूनियन अफ पुरुष एंद प्रकृति द्रिश्य एंद द्रश्टा इसका उद्देश्य है रियलाइजेशन उपलब्धी किसकी स्वरूप नेचर की एक्सपीरियंस की अपने नेचर की किसकी एक्सपीरियंस करना है? शक्ति का की उपलब्धी सिंपल बाचा में आपको समझा देवें जब याद रखिए पुरुष और प्रकृति फिर बार बार उस चीज को रिपीट करेंगे यरकिन आवश्यक है समझन समझना सांख के अनुसार दो एलिमेंट्स हैं बेसिक एलिमेंट्स हैं पुरुष और प्रकृति के जितने इन्विलूट्स हैं उसको मिला कि 23 होते हैं और सांख की पुरुष होता है 24 ये दो बेसिक हैं वो ultimately there are two elements only, दो तत्व हैं पुरुष जो है वह है नित्य शुद्ध, बुध्ध, मुक्त स्वभाव, निश्क्रिय, कार्य कारण कुछ नहीं होता, न जन्म लेता है, न मरता है, न सुफ्टुक अनुभव होता है, कुछ भी नहीं होता, वो अपने स्वरूप में प्रतिश्चित रेता, प्रकृति क्या है, यह जो जी नहीं है, अपना खुद का नहीं हो जड़ है, जैसे इंजीन, एक इंजीन ले लिजे, इंजीन में कितनी ख्रमता है, वो इंजीन, बड़ी बड़ी ٹ्रेंज को खीच के ले जाएगा, लेकिन क्या अपने से चल सकता है डीजल भर दिजिये डीजल में कितनी ख्रमता है वो जला कि कितनी एनरजी प्रोडूस करते है उसको भर दिजिये पहले वकोईला और पानी भरते थे कि वह डीजल भर दिया इस बार लेकिन एक conscious being होना चाहिए driver दोनों का संयोग होना चाहिए तब क्या होगा जो पुरुश है जो प्रकृति है जो इंजीन है उसकी शक्ति का manifestation होगा उपलब्थी होगी tremendously powerful उसकी manifestation जब तक पुरुश के साथ संयोग नहीं होता conscious driver के साथ संयोग नहीं होता तब तक उसकी शक्ति का manifestation नहीं हो सकता ये simple बात प्रकृति जब पुरुश के साथ संयोग नहीं होती है तब मैंने जैसा दिश्टान दिया था magnet उसके पास में जब foils आएंगे तब वो घिलने डुलने लग जाएं प्रकृति में तीन गुण है पुरुश के निकर जब आते हैं तो तीन गुणों में जैसे लोहे के टुकडों में स्पंदन होता है वैसे प्रकृति में तीन गुणों का जो साम्य है वो डिस्टर्ब हो जाता है और जैसे ही डिस्टर्ब हुआ साम्य कि उससे पहले महत्त्व पेदा होता Cosmic Intelligence उस महत्त्व से पंच महाभूत होते है पंच सुक्ष्मभूत तनमात्रा जो मैंने कही उससे फिर पंच सारी जगत होता है यह वो अलिंग है प्रकृति उसके बाद लिंग है महत्त्व उससे बाद में है यह अविशेश यह तनमात्रा यह सुक्ष्मभूत और उससे हुए स्थूल भूत यह सारा जगत यह कब पैदा होता है जब प्रकृति पुरुष के निकट आती है बिना उसके नहीं होता प्रकृति पड़ी रहेगी निश्क्रिय उसमें कुछ शक्ती नहीं सारी शक्ती होते वे भी एंजिन में सारी शक्ती होते वे भी वो कुछ नहीं कर सकता है और क्या अकेला ड्राइवर बिना एंजिन के कुछ कर सकता है कुछ नहीं कर सकता है उनको नहीं चला सकता वो निश्क्री है उसमें शक्ति नहीं है दोनों का योनियन होने पर परकृ syllables का manifestation होता है उसकी स्वरूप उपलबधी होती है और पूरुश की उसकी भी स्वरूप उपलबधी होती है कैसे उसका स्वरूप क्या है जिसको हम सांग, विदान्त में कहेंगे सच्चिदानंद वा नित्यशुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव अपवर्ग उसका स्वरूप है, मुक्ति उसका स्वरूप है प्रकृति के सैयोग में आने पर प्रकृति के जब मूवमेंट्स होते हैं तो उसको भोग होता है, experience होता है और इस experience से निकलने के बाद अंत में वह अपने स्वरूप की उपलब्धी करता है वह जानता है कि वह सचदान अंद स्वरूप है वह नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त सुभाव है यह जो मुझे लगा कि मैंने भोग किया, experience किया यह तो केवल बुद्धी के साथ संयोग के कारण हुआ उसके बाद में वह अपने स्वरूप को जानकर मुक्त हो जाता है यह संयोग, यह एक बंधन का कारण है और उसके बाद में मुक्ती का भी कारण यहां कहा, 24 सुत्र में कहते हैं तस्य हेतूर अविद्या यह दोनों का पुरुश और प्रकृति का संयोग अविद्या है कारण, इसका कारण हेतू अविद्या तो हेतू जब चालू किया था, संयोग कहा था दृष्य और दरश्टा का संयोग यह हान हे तू हे यहे तू यह हमारे दुख का कारण है और उसका भी कारण है अवित्या और यह प्रश्ट ने कभी कभी पूछा जाता है और जिसको मैंने पहले भी एक बार बताया था कि आखिर अगर पुरुष जो है वो नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त सभाव है तो फिर यह संसार में पढ़ा क्यों इस चकर में घुसा क्यों वो तो था ही शुद्ध और प्रकृति तो था ही शुद्ध प्रकृति अलग है पुरुष अलग है वो तो अगल अलगी है दोनों का साय योग हुआ क्यों विदान्त कहता है कभी होता नहीं साय योग होता नहीं जैसे एक स्फटिक को कागच पे रखा तो वो लाल दिखता है होता नहीं लेकिन ये लाल के पास दिखना आवश्चक है उसमें लाली आएगी उसका अनुभव होगा और तब उसको पता चलेगा एक सारा सरकल कम्प्रीट करना आवश्चक है बड़ी विच्चितर वात है भगवाँ शिराम कृष्ण कहते हैं कि माँ तुम संसार में लोगों को फंसाती हो और फिर तुम उनको मुक्त भी करती हो तुम ही संसार को में फंसाती हो तुम उनको बद्ध भी करती हो और तुम उनको मुक्त भी करती हो ये तुम्हारी सब लीला चल रही है उन्होंने बड़े सिंपल धंग से उसको बताया बिना इसके हम अपने स्वरूप को जान ही नहीं पाईए वेदान्त कहता है दूसरे धंग से वो कहते हैं कि अगर पुरुष अपने स्वरूप को इस अनुभव से न जाने तो कभी ने कभी प्रकृति फिर फंसाएगी जब तक प्रकृति है तब तक जरूर फंसाएगी तो इसलिए कहते हैं कि अरे बाबा उस एक्स्पिरियंस ते आपको खुशना पड़ेगा निकलना पड़ेगा स्वामी विवे कानंद कहते थे कि एक व्यक्ति जब मुक्त होता है जिवन मुक्त जब होता है जिस जन्मे में उसके पहले जन्मे में शायद उसको राजा का जन्मे मिला होता है राजकुल में उसका जन्मे होता है क्यों? उसको एमस पास थ्रू अल दी एक्स्पिरियंसेस अफ लाइफ उसके बाद मुक्ति होती है सुख दुख के सारे अनुभव जब हो जाते हैं तब अंतदो गत्वा मुक्ति होती है अविद्या होते हुए भी अविद्या के भीतर से घुस्तर नहीं पड़ता है इसके बिना मुक्ति नहीं होती है तो यहां तक यही बताया है तस्य हेतूर अविद्या उसका यने अंतिम हेतू है कारण है अविद्या तत अभावात सैयोग अभावो हानम तत द्रिशेह के वल्यम तत अभावात सैयोग अभावः हानम तत द्रिशेह के वल्यम चा कहा गया तत अभावात अविद्या अभावाव अविद्या के अभाव होने पर क्या होगा सैयोग अभाव हो जाएगा संयोग जो हुआ दोनों का यूनियन वो अविद्या कारण हो गया अविद्या नाश होगी तो दोनों का संयोग नहीं होगा और संयोग अभाव हने पर क्या होगा हान इसी को कहा हानम One is हेय, that which must be removed हानम means how to remove, that state when it is removed हेय, हानम हेय, हेय, हेतु, हानम और हान उपाय ये चार मैंने कहा था ये योग के चतुषपाद जिसे कहा चतुर्व्यू हो जिसे मैंने कहा मोक्ष के चतुर्व्यू भगवान बुद्ध भी कहते हैं दुख, दुख का कारण दुख के दूर करने वाली स्थिती और दुख दूर करने का उपाए यहाँ पर उसको उनने तीसरी बात बता रहे है हान बता दिया हान हेतू बता दिया अब हे बताया हे यहेतू बनाया अब हान बताते है हान क्या है तद अभावात अविद्या का अभाव होने पर संयों का अभाव हो जाएगा इसको कहा हान और वही दृशे है दृशे ने जो दरष्टा है उसका कैवल्यम कैवल्यम शब्द जो है बड़ा सिंबॉलिक बड़ा अच्छा है कैवल्य i.e. pure केवलता हम बोलते हैं ना केवल हम को केवल हम आज केवल दूद लेंगे बागी चीज़े नहीं लेंगे हम केवल पानी पिएंगे बस और कुछ नहीं लेंगे और कुछ चीज़े नहीं pureness उस थिती के अंदर उसका वह केवल यम that state is called केवल वह एक state है और इसके बाद इसका उपाय क्या है इसकी चर्शा हम अगली बार करें मैंने यहां से आज कितने बड़े कितने सारे सुत्र कर दिये कॉर्स खतम करना जिस पर कार करते हैं ना एक्स्ट्रा क्लास लेना नहीं चाहता मैं तो मैंने आपको बहुत सारे rapidly कर दिये हैं चितना मत कर जिये मैंने कुछ आपको पूरा बता दिया जितना बताना था शास्त्रों में पिताबों में बहुत डीटेल में गए हैं बहुत वेरी टेकनिकल डीटेल उसके जाने के हम लोग कोई जरूरत नहीं है यह सिंपल बात है और इसके बाद जो प्राप्त कारिकरम जो बातें प्राप्त प्रारंब होगी मेरा आप लोगों से नम्र निवेदन है कि उसको आप जरूर अटेंड करजे यह जो पोर्शन है अगर आप भूल भी जाएं तो कुछ नहीं लेकिन अब आज आव यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धार्णा ध्यान समाधी यह सारी की सारी बात है